नमस्ते, Astha hi Gyan channel में आपका स्वागत है। हनुमान जी को नारियल चढ़ाने के फायदे क्या हैं? हनुमान जी की पूजा अलग-अलग तरीके से की जाती है, लेकिन भक्त को तो किसी भी तरीके से कोई मतलब नहीं है और भक्त लाभ की चिंता नहीं करता है। हनुमान जी का नाम ही उसके लिए मंत्र, चालीसा और पूजा है। फिर भी जो कोई भक्त यदि संकट में हो और उसे हनुमान जी को जल्दी प्रसन्न करना हो तो इसके लिए संकट के अनुसार कई तरह की चीज़ें चढ़ाने के बारे में बताया गया है। हनुमान जी को नारियल चढ़ाने के पीछे क्या फ़ायदा है तो जानिए। जैसे कहते हैं कि यदि आपके जीवन में कोई घोर संकट है या ऐसा काम है जिसे करना आपके बस का नहीं है तो आप अपनी जिम्मेदारी हनुमान जी को सौंप दें। इसके लिए आप मंगलवार के दिन किसी मंदिर में पूजा पाठ करने के बाद उन्हें पान का बीड़ा अर्पित करें। रसीला बनारसी पान चढ़ाकर मांग लीजिए मनचाहा वरदान। इसी तरह यदि आपको गरीबी सता रही है, अला बला या तंत्र मंत्र का शक है तो ये कार्य करें। पहला, गरीबी से मुक्ति के लिए एक नारियल पर सिंदूर लगाएं और मोली यानी कि लाल धागा बांधें। इसके बाद ये नारियल हनुमान जी को चढ़ाएं। ऐसा कम से कम ग्यारह मंगलवार को करें। निश्चित ही धीरे धीरे आप गरीबी के बंधन से मुक्त हो जाएंगे। हनुमान चालीसा पढ़ते रहें। दूसरा, यदि इसी तरह के एक नारियल को लाल कपड़े में राई के साथ लपेटकर घर के दरवाजे पर बांध दिया जाए तो घर में किसी भी प्रकार की अला बला नहीं आती है। जादू, मंत्र या तंत्र का असर नहीं होता है और किसी की नज़र भी नहीं लगती है। हनुमान चालीसा पढ़ते रहें।